सार्वजनिक वितरण प्रणाली की वर्तमान स्थिति। भारत की सार्वजनिक वितरण प्रणाली ने मूल्यों को प्रभावी रूप से स्थिर बनाया है और उपभोक्ताओं को सस्ते मूल्यों पर भोजन उपलब्ध कराया है। भारत में 1960 के दशक में भोजन की तीव्र कमी के कारण राशनिंग को पुनर्जीवित किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में प्रस्तुत की गई संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी आरपीडी ने दूर दराज और पिछड़े क्षेत्रों को लाभ प्रदान किए। उन्नीस सौ सत्तानवे में आरंभ की गई लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लाभों को सभी क्षेत्रों के निर्धन व्यक्तियों तक लाया। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली की विभेदक मूल्य नीति ने निर्धनों, निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों और गैर निर्धनों यानी निर्धनता रेखा से ऊपर के लोगों को लक्षित किया। 2000 में दो विशेष योजनाओं, गरीबों में भी सर्वाधिक गरीबों के लिए अंत्योदय अन्न योजना यानी ए ए वाई एवं दीन वरिष्ठ नागरिकों के लिए अन्नपूर्णा योजना यानी ए पी एस का आरंभ किया गया था। सरकार के अनाजों से ठसाठस भरे अन्न भंडारों के बावजूद भुखमरी की घटनाएं पूर्णतया समाप्त नहीं हुई हैं। जुलाई 2002 में भारतीय खाद्य निगम के पास गेहूं और चावल की कुल मिलाकर तिरसठ मिलियन टन मात्रा थी। यह 24.3 मिलियन टन की नियत सीमा की तुलना में बहुत अधिक है। आवश्यकता से अधिक बफर स्टॉक रखना अपव्ययकारी है। अनाज सड़ जाता है, चूहों द्वारा खा लिया जाता है और इससे अनाज की गुणवत्ता में गिरावट भी होती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रदान करने की प्रथा ने कई किसानों को केवल गेहूं और चावल उगाने के लिए प्रोत्साहित किया है। इसके कारण मोटे अनाजों जैसे कि बाजरा और मक्का की कमी हो गई है। चावल की गहन कृषि से भूजल स्तर का अवक्षय होता है। खाद्य सुरक्षा में सहकारिता की भूमिका। सहकारी समितियों ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली को देश के कई भागों में सफलतापूर्वक प्रबंधित किया है। तमिलनाडु में कम कीमत वाली दुकानों यानी एफपीएस में से लगभग चौरानवे प्रतिशत सहकारी समितियों द्वारा चलाई जा रही हैं। मदर डेयरी और अमूल सफल सहकारी समितियों के उदाहरण हैं।